Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर थ्री। क्या कह रहा है, show that the function has neither maxima and nor minima, यानी आपको यहाँ पर या तो ना मिनिमा की कंडीशन आनी चाहिए ना मिनिमा मैक्सिमा की कंडीशन होनी चाहिए, और ऐसी कंडीशन किस पॉइंट पर होगी ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले गिवन फंक्शन देख लो क्या है, four x cube minus eighteen x square plus twenty seven x minus seven, ये गिवन कंडीशन। सबसे पहले क्या करते हैं, डिफरेंशिएट। आ जाओ, कंडीशन करने का तरीका बिल्कुल वही है जो अपने पहले वन टू एग्जाम्पल में डिस्कस किया, differentiate with respect to x. अब देखना, सबसे पहले मैंने किया एफ डैश एक्स, कितना होगा, पावर आ गया ही twelve x square, eighteen to जा थर्टी सिक्स एक्स प्लस का ट्वेंटी सेवन आ गया। ठीक है, एफ डैश निकल गया। अब अपन क्या करते हैं, एफ डैश को जीरो पुट करते हैं, तो वही करो यहाँ पर भी। Now f dash x equals to zero, अगर मैंने इसको जीरो पुट किया तो twelve x square minus thirty six x plus twenty seven equals to zero. ठीक है, इसमें से कुछ कॉमन आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर एक्स स्क्वायर, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अब आपको दिख रहा है यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर और नाइन आ रहा है, इसका मतलब मैं इसको फोर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, इसको मैं नाइन का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। फॉर्मूला बन रहा है ए स्क्वायर बी स्क्वायर आ गया, बीच में क्या आना चाहिए टू, फिर ए और बी। इसको कैसे पैक कर, एक सेकंड, ये टू होगा, हाँ ये ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर, ये माइनस टू ए बी, ये भी थ्री होगा। ठीक है, गड़बड़ कर दी ना, वापस लिख देता हूँ यार। तो ये टू एक्स का होल स्क्वायर, ये थ्री एक्स थ्री का होल स्क्वायर, तो यहाँ आ गया टू एक्स ये वाला और ये आ गया थ्री, इनको मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व आ जाएगा। इसका मतलब ये किसका फॉर्मूला है, टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर। बताओ समझ में आया क्या? अब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब अपन को क्या करना होता है, क्रिटिकल पॉइंट निकालना होता है। क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए इसको यहाँ पर x की वैल्यू जीरो है, यहाँ पर three, two x minus three whole square equals to zero, यानी थ्री तो नॉट इक्वल्स टू जीरो होगा, and two x minus three equals to zero करूंगा मैं, तो two x equals to positive three और एक्स का वैल्यू आ गया three by two. This is your critical point. बताओ मुझे यहाँ से समझ में आया क्या? यहाँ तक बिल्कुल सिमिलर है जो अपने पहले डिस्कस किया, बिल्कुल सेम है। ठीक है, अब एफ डैश वाली को वैल्यू को यहाँ से उठा लो, ये है मेरी एफ डैश एक्स की वैल्यू जिसे ले रहा हूं मैं नेक्स्ट स्लाइड पर। हम्म, एक सेकंड, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं इसको। ओके।
हाँ, तो अब अपन देखेंगे यहाँ पर एफ डैश की हमारे पास वैल्यू कितनी आई थी एक्स की थ्री बाय टू, ये हमारा क्रिटिकल पॉइंट था, एक्स की वैल्यू थ्री बाय टू, ये मेरा क्रिटिकल। अब क्या करते हैं, एफ डबल डैश करते हैं, वही सिंपल वाला प्रोसेस, एफ डबल डैश करो अब इसका, तो ये ट्वेंटी फोर एक्स हो जाएगा और माइनस का थर्टी सिक्स हो जाएगा, इतना ही होगा, ठीक है। अपन क्या करते थे, अब इस एक्स की वैल्यू को मैं इसमें पुट करता था, ठीक है, तो फिर मैं at x equals to three by two जो आपका एफ डबल डैश होगा उसमें वैल्यू पुट करूंगा twenty four three by two minus thirty six, two से गया one time two time, thirty six minus thirty six, ये लो, ये तो मामले उल्टा हो गया भाई। जब ये लेस देन होती थी तो अपन इसको मैक्सिमा प्रूफ करते थे, है ना, और जब ये ग्रेटर देन होती थी तो मिनिमा प्रूफ करते थे, बट यहाँ पर तो जीरो आ गया। जब भी आपके पास जीरो आ जाए उस कंडीशन के अंदर आपको क्या निकालना है, एफ ट्रिपल डैश निकालना है। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ? जैसे डबल डैश तो निकाल दिया, अब ट्रिपल पे आ जाना है आपको, है ना, थर्ड टाइम डेरिवेटिव करना है उस डिजिट का। क्लियर है यहाँ पे? ठीक है। So here zero has no preference, so we find again derivative. हम फिर, फिर से इसका क्या करेंगे, डेरिवेटिव फाइंड करेंगे। आ जाओ, एफ डबल डैश देखो क्या था मेरे पास, twenty four x minus thirty six, and अब ये अगर मैं इसका ट्रिपल निकाल लूंगा तो कितना हो जाएगा, ओनली ट्वेंटी फोर। अगर मैं इस ट्रिपल के अंदर थ्री बाय टू पुट करूंगा तो भी ट्वेंटी फोर रहेगा, that is not equal to zero. जब भी आपके पास ये वाली कंडीशन बन जाए कि यहाँ पर एफ ट्रिपल डैश के अंदर एट ये वैल्यू पुट करने पर जो वैल्यू है वो not equals to zero है, तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि f has a point of inflection at x equals to three by two पर पॉइंट ऑफ क्या है, इन्फ्लेक्शन है। बताओ समझ में आया क्या? बिल्कुल आ गया। सो हैंस एफ, या फिर लिख लो आप function has neither maxima nor minima. समझ में आया ना? तो इसमें मैक्सिमा होगा ना इसमें मिनिमा होगा। तो इस तरीके से निकलेगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन का क्वेश्चन। Example number three completed.